सोयाबीन की कीमतों में गिरावट का दौर एक बार फिर से देखने को मिल रहा है। नई फसल का उत्पादन बेहतर होने की संभावनाओं के बीच सोयाबीन के भावों में इस समय जबरदस्त गिरावट आ रही है। बीते एक पखवाड़े में सोयाबीन के भाव तीन हजार रुपये क्विंटल तक टूट गए हैं। करीब दो महीने पहले पिचहत्तर सौ से सतहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल के भाव पर नीलाम हो रही सोयाबीन के भाव घटकर चौवालीस सौ से पैंतालीस सौ रुपये पर आ गए हैं। दरअसल प्लांटों द्वारा भाव गिराकर सोयाबीन की खरीदी करने के असर से अनाज मंडियों में भी बोली गिराकर सोयाबीन खरीदी जा रही है। दरअसल नए सोयाबीन की प्रदेश की कुछ मंडियों में आवक महीने के अंतिम दिनों में शुरू हो जाएगी। इस बार मौसम के अनुकूल रहने से सोयाबीन का उत्पादन ज्यादा होगा। इन्हीं संभावनाओं से प्लांटों ने सोयाबीन के भाव काफी गिरा दिए हैं। आंकड़ों के मुताबिक इस बार मध्य प्रदेश में इस साल खरीफ सीजन में 143 लाख हेक्टेयर में खरीफ फसलों की बुआई हुई है। सबसे अधिक 50 लाख अठारह हजार हेक्टेयर में सोयाबीन की बुआई की गई है और इसके बाद धान का रकबा बत्तीस लाख बीस हजार हेक्टेयर रहा है। कृषि एक्सपर्ट्स का कहना है कि प्रदेश में फसलों की स्थिति काफ़ी अच्छी है। इस बार समय समय पर होती रही मानसूनी बारिश से किसानों को राहत मिल रही है। वहीं भोपाल मंडी में सचिव का कहना है कि सोयाबीन के भावों में काफ़ी गिरावट आ चुकी है, लेकिन इससे राजस्व पर असर नहीं पड़ेगा क्योंकि सोयाबीन की आवक भी कम हो रही है। नए सीजन पर आवक बढ़ेगी लेकिन भाव में अंतर आ जाएगा, इसीलिए मंडी की आय फिलहाल समांतर बनी रहेगी। आपको बता दें कि सोयाबीन के होलसेल कारोबारियों का कहना है कि भोपाल मंडी में रोजाना 300 से 400 क्विंटल सोयाबीन बिकने के लिए आया आता है। अगले महीने से आवक बढ़ने लगेगी। प्रदेश में इस समय आठ आठ ही दस माह पुराने स्टॉक का रखा हुआ सोयाबीन बिकने के लिए आ रहा है। पुराना होने से सूखत ज़्यादा बैठ रही है, इसलिए किसानों को दोहरा नुकसान उठाना पड़ रहा है, जिसकी वजह से भाव नीचे जा रहे हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि जैसे ही आवकों का प्रेशर बढ़ेगा, कीमतों के ऊपर और गिरावट आना तय है, तो सोयाबीन की कीमतें नीचे लुढ़क सकती हैं। Bureau report, market times TV.